टुडेइस टेक्निकल न्यूज फर्स्ट न्यूज है ओपो ने लॉंच की 125 वाट फ्लेश चार्ज तक्नीक 4000 मिलियामफियर बैटरी 20 मिनट होगी फुल चार्ज ओपो ने लंबे इंतजार के बाद आखिरकार 125 वाट फ्लेश चार्ज तक्नीक को बजार में उतार दिया है जो की 4000 मिलियामफियर की बैटरी को 5 मिनट में 41 प्रतिशत तक चार्ज कर सकती है जबकि इसे फुल चार्ज होने में केवल 20 मिनट का समय लगेगा बता दे की कमपनी 125 वाट फ्लेश चार्ज के साथ ही 65 वाट का चार्ज भी लॉंच किया है तक्नीक 65 वाट एर वॉक वाइरलेस तक्नीक की तुलना में काफी फास्ट है सेकंड न्यूज 6000 मिलियामफियर बैटरी और चार कैमरों वाला गैलेक्सी M31 इस महिने में देगा दस्तक जानिये कीमत और फीचर्स स्मार्ट फोन निर्माता कंपनी सामसिंग का नया स्मार्ट फोन गैलेक्सी M31 इस मह भारत में दस्तक देगा यह सामसिंग का मिद रेंज स्मार्ट फोन होगा जो गैलेक्सी का अपग्रेडेड वर्जन होगा फोन को 20,000 रुपे के प्राइस सेग्मेंट में लॉंच किया जा सकता है नया Galaxy M31S Smartphone E-Commerce वेबसाइट Amazon के साथ Samsung और अन्य रिटेल स्टो पर विक्री के लिए उपलब्थ रहेगा फोन की विक्री अगस्त माह में शुरू होगी Galaxy M31S Smartphone के इन-house Super AMOLED Infinity Zero डिस्प्ले के साथ आएगा इस तरह का डिस्प्ले आम तोर पर Samsung के flagship स्मार्ट फोन में देखने को मिलता है IANS की खबर के मुताबिक Galaxy M31S Smartphone के रियर पैनल पर Quad यानी 4 कैमरों का सेटप मिलेगा इसका Primary Lane 64 Megapixel का होगा साथ ही फोन में Power Backup के लिए 6000mAh की दमदार बैटरी मिलेगी इसके अलावा प्रोसेसर के तौर पर इन-house Exynos 9611 चिपसेट का इस्तेमाल किया जा सकता है यहाँ फोन Android 10 आधारित One UI बेस्ट होगा फोन को 6GB RAM और 128GB Storage Option में पेश किया जा सकता है लेकिन आधिकारिक तौर पर फोन के Storage Option के बारे में कोई खुलासा नहीं किया गया है फोन में 6000mAh की दमदार बैटरी मिलेगी जो 15W Fast Charging को स्पोर्ट करेगी थर्ड News जियो के नए प्लेटफॉर्म जियो टीवी जोड का एलान अब एक ही प्लेटफॉर्म पर मिलेगी Netflix समेथ 12 OTT आप की सुविधा नए जियो टीवी जोड प्लेटफॉर्म पर सिंगल बार एक्सिस करना होगा इससे हर एक एप के लिए अलग-अलग साइन प्रक्रिया से गुझरना नहीं पड़ेगा साथ ही यूजर्स को सभी एप को एक्सिस करने के लिए एक बार ही पेमेंट करना होगा इतना ही नहीं, हर जियो टीवी जोड प्लेटफॉर्म में हर एक अप में अलग से नहीं जाना होगा जियो टीवी जोड के टॉप मेन्यम में मूवी, शोच, लाइब टीवी, किट्स, म्यूजिक के सेक्शन होंगे जो एक जगह पर सभी आपके कंटेंट को इंटीग्रेट कर देगा साथ ही यूजर्स को कंटेंट सर्च करने में भी आसानी होगी नमबर फोर, ओपोर 12S पावरफुल प्रोसेसर और दमदार बैटरी के साथ हुआ लॉंच, जाने कीमत और स्पेसिफिकेशन्स चाइनीज फोन निर्माता कंपनी ओपो ने अपना नया बजट रेंज स्मार्टफोन ओपोर 12S लॉंच कर दिया है जो की ओपोर 12 सीरीज का ही नया स्मार्टफोन है इसे मीडियेटर कहीलियो P35 चिपसेट पर पेश किया गया है इसमें खास फीचर्स के तौर पर ड्यूल रियर कैमरा सेट अप 4350 मिलियांपियर की बैटरी दी गई है फिलहाल कंपनी ने ओपोर 12S को कमबोडिया में लॉंच किया है लेकिन उमीद है कि आने वाले दिनों में यहां अन्य देशों में भी दस्तक दे सकता है ओपोर 12S की कीमत ओपोर 12S को सिंगल वैरियंट में लॉंच किया गया है इसमें 3GB RAM के साथ 32GB इंटर्नल मेमरी दी गई है और इसकी कीमत 129 डॉलर यानी करीब 9700 रुप्ये है यह स्मार्टफोन ब्लू और ब्रे दो कलर वैरियंट में उपलब्ध है कमपनी ने इसके लॉंच की घोषना कमबोडियाई फेस्बुक अकाउंट से की है ओपोर 12S में 6.2 इंच का HE Waterdrop Notch डिस्प्ले दिया गया है इसमें 720 x 1520 पिक्सल का स्क्रीन रेजोल्यूशन और 88.3 प्रतिशत का स्क्रीन तू बॉडी रेश्यो दिया गया है यह स्मार्टफोन 2.3 GHz Mediator Helio P35 प्रोसेसर पर काम करता है और इसमें दी गई स्टोरेज को MicroSD कार्ट की मदद से 256 GB तक expand किया जा सकता है पावर बैकप के लिए इसमें ओपोर 12 की तरह ही 4230 मिलियामफियर की बैटरी दी गई है ओपोर 12S कमपनी का budget range स्मार्टफोन है और इसमें dual rear camera setup दिया गया है फोन का primary sensor 13 MP का है जबकि 2 MP का secondary sensor मौझूद है वीडियो कॉलिंग और सेल्फी की सुविधा के लिए AI Beauty फीचर के साथ 5 MP का front camera दिया गया है ओपोर 12S स्मार्टफोन के back panel में fingerprint sensor मौझूद है इसके अलावा user's privacy के लिए Face Unlock फीचर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यह स्मार्टफोन Android 9 Pie OS पर आधारित है थांक यू, प्लीज लाइक, कॉमेंट और सस्क्राइब